Hello guys, welcome back to my channel. ये video class second, third, fourth, fifth, six class तक के बच्चों के लिए, जिसमें मैं आज आप लोगों को पैराग्राफ वैल्यू ऑफ टाइम पे सिखाऊंगी। इसके साथ यहाँ दी गई हर एक लाइन का मतलब भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वैल्यू ऑफ टाइम, यानी टाइम की, समय की वैल्यू। पढ़ते हैं। There is a saying time and tide wait for no man, यानी क्या बोला है बच्चों, यहाँ बोला है कि ये कहावत है कि जो समय है और जो ज्वार यानी जो टाइम है वो किसी का इंतज़ार नहीं करते हैं। याद रखेंगे सभी बच्चे। आगे बोला है it means that times one lost can never be regained, यानी बोला है इसका अर्थ है कि एक बार खोया हुआ समय कभी वापस नहीं आता है। याद रखेंगे सभी बच्चे इसे, that times one lost can never be regained. आगे पढ़ते हैं, we should develop the habit of doing everything in right time. Right time मतलब सही समय, इसलिए बोला है कि हमें समय पर सब कुछ करने की आदत यानी हैबिट विकसित करनी चाहिए। विकसित मतलब अपने में डेवलप करनी चाहिए। आगे पढ़ते हैं, people who give great value to time become successful in their lives, यानी बोला है कि जो लोग समय की वैल्यू को, टाइम की वैल्यू को समझते हैं वो हमेशा सक्सेस रहते हैं, हमेशा सफल रहते हैं अपनी लाइफ में जिसे वो जीते हैं। आगे पढ़ते हैं, and those who miss good opportunities of time were never successful, और जो कभी भी टाइम के वैल्यू को नहीं समझते हैं वो कभी भी सफल यानी कभी भी वो लोग सक्सेसफुल नहीं होते हैं जो टाइम की अपॉर्चुनिटीज़ यानी टाइम के अवसर को नहीं समझते हैं। सभी बच्चे इसे बहुत ध्यान से सुनेंगे। आगे पढ़ते हैं, time should always be utilize in good action. अब आगे क्या बोला है बच्चों कि समय का सदुपयोग यानी जो हम उसका यूज़ करते हैं वो सदैव, ऑलवेज यानी हमेशा अच्छे कार्यों में करना चाहिए। मतलब हमें इसका यूज़ गुड एक्शंस मतलब अच्छे कार्यों में, अच्छे कामों को करने में करना चाहिए। तो यहाँ से बच्चों पैराग्राफ होता है कंप्लीट वैल्यू ऑफ टाइम। आप लोग हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिख और समझ सकते हैं।